बॉलिवुड सुपरस्टार शारुक खान के बेटे आरेन खान इन दिनों मुश्किल दोर से गुजर रहे हैं। नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्यूरू, NCB, ने आरेन को ड्रग्स लेने के आरोप में गिरफतार किया है। साथ अक्टूबर यानी गुरुवार को कोट ने एक बार फिर ड्रग्स केस में गिरफतार किये गए आरेन सहित सभी आठ आरोपियों को 15 दिन की न्यायक हिरासत में भेज दिया है। इस बीच गुरुवार को जब आरेन को कोट में सुनवाई के लिए ले जाया गया तो उनके हाथ में एक काले मोटी गई है। यह वीडियो सोशल मीडिया पर सामने आया है। माना जाता है कि बुरी ताक्तों को दूर रखने के लिए अंध विश्वास में ऐसे काले मोटीओं का ब्रेसलेट हाथ में पहनते हैं। यह भी कहा जाता है कि ऐसे ब्रेसलेट पहनने से आदमी का दिमाद शांत रहता है। अब आरेन ने यह ब्रेसलेट अंध विश्वास में पहना है यह फैशन में यह कहना तो मुश्किल है। देखें वीडियो। वैसे यह पहली बार है जबकि आरेन के हाथ में ऐसा ब्रेसलेट दिखा है। पहले NCB की कस्टडी में उनके हाथ में यह ब्रेसलेट नहीं था। इसलिए माना जाता है कि उन्हें किसी ने घर से लाकर यह दिया है। शुक्रवार को आरेन की जमानत की अरजी पर सुमवाई होनी है। अभी आरेन सहित सभी आठ लोग NCB के ऑफिस में ही बंध हैं। माना जा रहा है कि जल्द ही उन्हें जेल में शिफ्ट किया जाएगा। देखते हैं कि उससे पहले आरेन को जमानत मिलती हैं या उन्हें कुछ दिन जेल में रहना होगा।